चलो शुक्र है फाइनली जो है क्लास ट्वेल्थ cbse का जो एग्ज़ाम है वो कैंसिल हो गया। अच्छा ही है, सबके हेल्थ को मद्देनज़र रखते हुए ये जो फैसला लिया गया सही है। हम लोग भी इसी के पक्ष में थे, काम कर गया हम लोग का आ, ये सोच। चलो ठीक है, आगे अब क्या करना है लेकिन ये ज़रा सा सोचने वाली बात है, ठीक है। आप जो हो, अगर आप चाहते हो कि इस पर मैं एक वीडियो बनाऊं कि क्लास ट्वेल्थ के बाद अब आगे आप लोग को क्या करना चाहिए, चूँकि एग्जाम चूँकि खत्म हो चुका है तो इसका क्या क्या इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ सकता है, इसके ऊपर अगर आप चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊँ, मैं मनवर क्या बोलते हैं PhysiCS BY M ANWAR YouTube channel से, आ, तो चाहते हो अगर आप कि मैं इस पर एक वीडियो बनाऊँ तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। आ, मैं कल सवेरे इस पर नौ बजे वीडियो बना करके आपको दे दूँगा, ठीक है। हमारे चैनल पर नए हो तो उसको सब्सक्राइब कर लेना। एग्ज़ाम जो कैंसिल हुआ है उसके लिए आप क्या सोच रहे हो, आपको क्या मतलब अच्छा लगा या फिर आप यही सोच रहे हो कि एग्ज़ाम होना चाहिए था, कमेंट सेक्शन में ये भी आप हमको ज़रूर बताना। और चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लेना और और भी लोगों तक ज़रूर शेयर करना जिसको पता नहीं चल पाया है। नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस कर दिया है कि बच्चे लोग का जो स्वास्थ्य है उसको ज़्यादा प्रायोरिटी देने का, ठीक है। तो जो भी बच्चे, और भी एक बात कहना चाहूँगा कि जो भी बच्चे मेरे चैनल पर पढ़ाई कर रहे थे, उनका ट्वेल्थ वगैरह हो गया तो चैनल को अनसब्सक्राइब करना मत शुरू कर देना यार। आ, इस पर भी अच्छा अच्छा चीज़ तुम लोगों के लिए भी मैं ज़रूर लेता लाता रहूँगा, ठीक है। कमेंट में वो भी आप बताना कि क्या करता रहूँ, जो कि आप लोग हमेशा चैनल से जुड़े रहो। और अगर कंपटीशन का तैयारी करना चाहते हो तो आपको चैनल पर कंटेंट तो मिलेगा ही। Bye bye, best of luck. Comment में अपना राय देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चैनल पर नए हो तो उसको सब्सक्राइब कर लेना। कल नौ बजे हम इस पर वीडियो डालेंगे कि अब आगे आपको क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट से हो, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, किसी भी सब्जेक्ट से आपने ट्वेल्थ किया है, आपका निकल गया, तो आगे का क्या स्ट्रेटजी अपनाना चाहिए। कल सुबह नौ बजे मैं अपने चैनल पर ये वीडियो डालूंगा। और क्या कहते हैं, आप अगर बाद में ये वीडियो को देख रहे हो तो आप सर्च कर सकते हो ये strategy for twelfth pass out student by M ANWAR लिख करके सर्च करोगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। Bye bye, best of luck.